नमस्कार दोस्तों, मेरी एक दोस्त है जिसने ग्रेजुएशन करने के बाद अभी तक फ़िलहाल किसी कॉलेज में एडमिशन नहीं लिया है और ना ही उसके दिमाग में किसी तरह का कोई आइडिया है कि वो अपने जीवन में आगे क्या करना चाहती है। ना ही वो कोई जॉब करती है, ना ही किसी एग्ज़ाम को क्रैक करने की तैयारी करती है, ना ही वो कोई बिजनेस ही करती है। लेकिन हाँ, वो एक काम बड़ी शिद्दत से करती है और वो है कि जब भी उसे समय मिलता है वो कोई मूवी, सीरीज या इंस्टाग्राम पर रील्स देखने लग जाती है। इसके अलावा जब उसका मन करता है वो मोमोज और बर्गर भी खा लेती है। योगा या मेडिटेशन जैसी कोई चीज़ उसके जीवन का हिस्सा ही नहीं है। कल जब उसका मुझे फ़ोन आया तो वो कह रही थी कि उसे पता नहीं वो किस दिशा में आगे जा रही है और आगे उसे क्या करना है ये भी नहीं पता। दोस्तों, जब मैंने उसकी पूरी बातें सुनी तो मैंने पाया कि उसकी सभी आदतों का जिक्र एक किताब में किया गया है जिसका नाम है DOPAMINE DETOX. अब इस बुक की बात मैंने यहाँ क्यों की, ये आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगा। आप में से मेरे बहुत से दोस्त ऐसे होंगे जो कोई जॉब करते होंगे या किसी बिजनेस में होंगे या पढ़ाई करते होंगे, और नहीं तो ठीक मेरी उसी दोस्त की तरह होंगे जिसका आधे से ज़्यादा समय सोशल मीडिया पर बीत जाता है, जिसके जीवन का कोई लक्ष्य नहीं है। मैंने अपनी दोस्त को इस किताब के बारे में बताया तो वो हैरान थी। उसे इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि अनचाहे रूप से किस तरह उसकी आदतें धीरे-धीरे उस पर हावी होती जा रही थीं और वो उसे कंट्रोल कर पाने में मुश्किलों का सामना कर रही थी। आइए आपको भी मैं इस किताब के जरिए कुछ ऐसी बातें बताती हूँ जो न केवल आपकी बुरी आदतों का बल्कि अच्छी आदतों का भी सबसे बड़ा कारण है। दोस्तों, DOPAMINE हमारे दिमाग का एक ऐसा हार्मोन होता है जो हमें अच्छा महसूस कराता है, इसीलिए इसे फील गुड हार्मोन भी कहते हैं। अब ये हार्मोन हर उस काम को करने से निकलता है जिसमें हमें खुशी मिलती है। सोशल मीडिया पर, मान लीजिए इंस्टाग्राम पर, आप किसी रील को स्वाइप अप करके देखते हैं तो आपके दिमाग में एक उत्साह होता है कि न जाने अगली रील या अगली वीडियो में हमें किस तरह की खुशी मिलेगी। अब इस उत्साह में हम अपनी उंगलियां चलाते रह जाते हैं और एक वीडियो को देखने से शुरू हुआ ये सफ़र आपके दिन के कई घंटे खा जाता है। हैरत की बात तो ये है कि आपको पता भी नहीं चलता कि कैसे अंदर ही अंदर आपको खुश करने वाला ये हार्मोन आपको मानसिक रूप से बीमार बना रहा है। इस किताब में DOPAMINE पर किए गए कुछ रिसर्च के बारे में बताया गया है। इस विषय पर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको गहराई से इन रिसर्च के बारे में बताया था। इनमें एक सबसे मुख्य रिसर्च को मैं बहुत छोटे से रूप में बताती हूँ। साइंटिस्ट की एक टीम ने एक चूहे को काफी समय तक भूखा रखा और एक पिंजरे में बंद कर दिया। उस पिंजरे में एक लिवर, या आप कह सकते हैं कि बटन को सेटअप किया गया, जिससे जब भी चूहा अनजाने में उस लीवर को दबा देता तो पिंजरे का दरवाजा खुल जाता। इस पिंजरे के बाहर खाने की चीजें रखी गई। जब चूहे को बहुत जोर से भूख लगी तो वो इधर-उधर भागने लगा। इसी दौरान अनजाने में उसने लीवर को दबा दिया। पिंजरे का दरवाजा खुला और चूहे ने खाना खा लिया। खाना खाने के बाद चूहे को खुशी मिली। साइंटिस्ट ने अगले दिन फिर ऐसा ही किया, लेकिन चूहे को अब तक इस बात का अंदाजा नहीं था कि लीवर दबाने से पिंजरे का दरवाजा खुल जाता है। लेकिन आज भी ऐसा ही हुआ। अनजाने में जब फिर चूहे से वो लीवर दब गया और दरवाजा खुल गया तो चूहे ने बाहर निकलकर खाना खा लिया। अगले 21 दिनों तक सेम एक्सपेरिमेंट दोहराने के बाद चूहे को यह पता चल गया कि लीवर दबाने से पिंजरे का दरवाजा खुल जाता है और उसे खाना मिल जाता है। इसे कहते हैं पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट। अब इसका मतलब ये होता है कि जब चूहे ने लीवर दबाया तो उसे एक सकारात्मक परिणाम मिला और खुशी मिली, उसे खाना मिला था। साइंटिस्ट ने अगला एक्सपेरिमेंट बिल्लियों पर किया, जिसने वाकई उन्हें हैरान कर दिया। इस बार उन्होंने पेट भरी हुई बिल्लियों को पिंजरे में बंद किया और ठीक चूहे के पिंजरे की तरह ही उसमें भी लिवर सेटअप किया। पिंजरे के बाहर खाना रख दिया, लेकिन चूंकि बिल्लियों का पेट भरा हुआ था इसीलिए उन्होंने लिवर पर किसी तरह की प्रतिक्रिया नहीं दिखाई। लेकिन थोड़ी देर बाद जब बिल्लियों को भूख लगी तो उन्होंने लिवर दबाया। लिवर के दबाने से पिंजरा तो खुला, लेकिन अब बिल्लियों को भर पेट नहीं बल्कि थोड़ा-थोड़ा खाना मिला। बिल्लियों को यह समझ में आ गया कि जब भी लीवर को वो दबाएंगी तो उन्हें खाना मिलेगा और अब लीवर दबाना उनकी आदत बन गया। लेकिन ये खाना उन्हें कभी मिलता कभी नहीं, क्योंकि यहाँ बिल्ली को हमेशा सकारात्मक परिणाम नहीं मिले, नकारात्मक भी मिले, इसीलिए इसे नेगेटिव रीइंफोर्समेंट कहा गया। तीसरे एक्सपेरिमेंट में साइंटिस्ट ने बिल्ली को पिंजरे में शॉक दिया। बिजली के झटके से बिल्ली इधर-उधर भागने लगी और जब भी उसने अनजाने में लीवर को दबाया तो वो झटका बंद हो गया। इससे भी बिल्ली को यह समझ में आ गया कि जब भी वो लीवर दबाएगी उसे झटका नहीं लगेगा। दोस्तों, ये तीन एक्सपेरिमेंट्स DOPAMINE के वेरिएबल रिवॉर्ड्स के गुण को एक्सप्लेन करते हैं। इसे DOPAMINE वेरिएबल रिवॉर्ड सिस्टम कहते हैं। इस रिसर्च से यह साबित हो गया कि सोशल मीडिया के प्रति हमारा जो एडिक्शन है, ये आदत भी नहीं बल्कि लत है, और इस लत का कारण यही सिस्टम है जिसकी अभी हमने बात की। इन चूहे और बिल्लियों की तरह ही हमें भी नहीं पता होता कि सोशल मीडिया पर स्विच करने के बाद हमारे सामने किस तरह का एंटरटेनमेंट परोसा जाएगा। जब हमें अच्छे वीडियोस मिलते हैं तो हमारे दिमाग को पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट मिलता है, और जब कोई वीडियो हमें बुरी लगती है तो नेगेटिव रीइंफोर्समेंट।
सोशल मीडिया को डिज़ाइन ही इस तरह से किया जाता है कि इसके एल्गोरिथम आपको वेरिएबल रिवॉर्ड्स दें और इनके प्रति आप एडिक्टिव हो जाएं। दोस्तों, आप जानते हैं कि किसी भी चीज़ को हम तभी कंट्रोल कर सकते हैं जब हम उसे अच्छी तरह जानते हैं या समझते हैं। इसीलिए DOPAMINE को कंट्रोल करने के लिए, डिटॉक्स करने के लिए पहले DOPAMINE को समझना ज़रूरी था। एक नशा करने वाला व्यक्ति जब नशा करता है तो उसे थोड़ी मात्रा में प्लेजर मिलता है। इससे उसके दिमाग में DOPAMINE रिलीज होता है और ये हार्मोन उसे और नशा करने के लिए प्रेरित करता है और फिर और ज़्यादा रिलीज होता है। समझ लीजिए, ये जितना ज़्यादा निकलेगा उतना ही आप किसी भी काम को करने के लिए प्रेरित होंगे। फिर ये मायने नहीं रखता कि वो काम अच्छा है या बुरा। अगर आपको उस काम को करने में मज़ा आ रहा है, इसका मतलब है कि आपके दिमाग से उस काम को करने से DOPAMINE रिलीज हो रहा है और वही आपको वो काम और करने के लिए इंस्पायर कर रहा है। पढ़ाई में हमारा मन न लगने का भी सबसे बड़ा कारण यही है। जिन कामों में हमारा मन नहीं लगता उनसे DOPAMINE बहुत कम या ना के बराबर रिलीज होता है। दोस्तों, आपने DOPAMINE की कार्यविधि को तो समझ लिया, अब आइए जानते हैं कि कैसे हम इसे कंट्रोल कर सकते हैं। इतने सालों तक हमने इतने अमाउंट में DOPAMINE रिलीज कर लिया है कि अब इसे कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल हो गया है। अब ये उस बेकाबू शेर की तरह हो गया है जिसे नियंत्रित करना एक बड़ी चुनौती है, लेकिन अगर आपने ठान लिया है तो सब कुछ मुमकिन है। दोस्तों, DOPAMINE की एक सीमित मात्रा ही हमारे सेहत के लिए अच्छी होती है, लेकिन हमने अपने आप को उन कामों को करने का आदी बना लिया है जिनसे ये बाढ़ की तरह हमारे दिमाग में बहता है और हम फिर उन कामों को करते ही नहीं जिनसे ये बहुत कम निकलता है, जैसे पढ़ना, एक्सरसाइज करना, पॉजिटिव थिंकिंग करना, हार्ड वर्क करना इत्यादि। DOPAMINE DETOX बुक में हमें 21 दिन का वो चैलेंज दिया गया है जिससे हम अपने दिमाग के असीमित DOPAMINE को रोक सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए तो सबसे पहले आपको एक दृढ़ संकल्प करना पड़ेगा कि आप सचमुच 21 दिन का DOPAMINE DETOX Challenge स्वीकार करने के लिए तैयार हैं। अगर आप वाकई तैयार हैं तो आपको केवल ये 5 काम करने हैं जिनसे आपके दिमाग में आए DOPAMINE की बाढ़ नियंत्रित हो सकती है। सबसे पहले आप उन चीज़ों को फाइंड आउट कीजिए जिनसे आपको बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। वो कोई भी काम हो सकता है, जैसे टीवी देखना, वीडियो गेम्स खेलना इत्यादि। मान लीजिए आप बहुत ज़्यादा इंस्टाग्राम, यूट्यूब, नेटफ्लिक्स या बाकी सोशल मीडिया ऐप्स को यूज़ करते हैं, तो एक एक कर इनका समय सीमित कर दीजिए। लगातार कम से कम 21 दिनों तक जब आप ऐसा करते हैं तो ये धीरे धीरे आपकी आदत बन जाती है। 21 दिन का यह चैलेंज आपको ये नहीं कहता कि आप अचानक ही इन चीज़ों को ना कहें। नहीं छोटे छोटे गोल्स रखिए। जैसे मान लीजिए, पहले अगर आप दो तीन घंटे रील्स देखा करते थे तो अब से आपको उसे आधा या एक घंटा कर देना है और बाकी समय उन कामों को देना है जिनसे DOPAMINE तो कम निकलता है, जैसे पढ़ना, एक्सरसाइज करना, रिलैक्स करना, काम करना इत्यादि। लेकिन ये आपके जीवन के लिए लाभकर हैं। दोस्तों 21 दिनों के इस चैलेंज में DOPAMINE DETOX करने के लिए आपको अपने प्रति एक सकारात्मक मानसिकता रखनी होगी। आपको धैर्यपूर्वक यह पता लगाना होगा कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है और स्वयं को उस काबिल समझना होगा। जाहिर है कि आप ये चैलेंज उस लक्ष्य को हासिल करने के लिए ही स्वीकार कर रहे हैं। इसीलिए जब तक आप अपनी नज़रों में खुद को उस लक्ष्य को हासिल करने के काबिल नहीं समझेंगे, तब तक इस चैलेंज में न केवल आपका सरवाइव करना मुश्किल है, बल्कि चाहे कुछ हो जाए, उस लक्ष्य तक आपका पहुंचना भी मुश्किल होगा। यही कारण है कि कुछ लोग बिजनेस में अच्छी सेल्स का टारगेट तो रखते हैं, एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स का गोल तो सेट कर लेते हैं, लेकिन वो खुद को उन टारगेट्स को अचीव करने लायक नहीं समझते, तो सच में वो इन्हें हासिल भी नहीं कर पाते। DOPAMINE DETOX के इस चैलेंज में आपका पॉजिटिव सेल्फ इमेज बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, 21 दिनों का ये चैलेंज आपके जीवन को पूरी तरह से बदल देगा। 75 हार्ड चैलेंज, जिसे पूरी दुनिया शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ और अनुशासित रहने के लिए अपना रही है, वहीं 21 दिनों का ये चैलेंज आपको मेंटली इतना स्ट्रांग बना देगा कि आप उन कामों को एंजॉय करेंगे जो अब तक आपको बोर कर देते थे। अगर अब तक आपके दिमाग में किसी भी प्रकार का स्ट्रेस, टेंशन, चिंता या तनाव है, तो अब समय आ गया है कि आप रिलैक्स करें। दोस्तों, हमारा Brain कुछ इस तरह से डिज़ाइन होता है कि जब तक हमारे दिमाग में किसी भी तरह की स्ट्रेस या टेंशन होती है, तो हमारे न्यूरॉन्स तक ये सिग्नल जाता है कि वो किसी भी तरह के नए इन्फॉर्मेशन को एक्सेप्ट ना करें। यही कारण है कि जब आप तनाव में होते हैं तो सभी तरह के सकारात्मक विचार आपके लिए निरर्थक साबित हो जाते हैं, क्योंकि आपका दिमाग उसे स्वीकार ही नहीं करता। इसीलिए इस सकारात्मक कदम से पहले अपने दिमाग को, अपने शरीर को पूरी तरह से रिलैक्स कीजिए और आराम से ये डिसाइड कीजिए कि आने वाले 21 दिन आप किस तरह से DOPAMINE DETOX करने वाले हैं। दोस्तों, अपने माइंड और बॉडी को रिलैक्स करने के बाद आपको अगले 21 दिन बस एक छोटा सा काम करना है ताकि आप इस चैलेंज को एंजॉय करें। सबसे पहले उन आदतों की लिस्ट बनाएं जिन्हें अपनाने में आपको संघर्ष करना पड़ता है। मान लीजिए आप अपने काम पर कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं। अगर आप इस आदत को लेते हैं तो अब आपको सुबह उठने के तुरंत बाद कम से कम पाँच मिनट के लिए आंखें बंद कर यह विजुअलाइज करना है कि आप अपने काम पर पूरी तरह से फोकस्ड और कॉन्सेंट्रेटेड हैं। इस विजुअलाइजेशन की गहराई में उतरिए और खुद को खुश पाइए। इमेजिन कीजिए कि आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और आज आपका दिन बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड जाने वाला है। ठीक इसी तरह अगर आप सुबह जल्दी उठने की आदत या जिम में एक्सरसाइज करने की आदत में स्ट्रगल कर रहे हैं तो आप रात को सोने से ठीक पहले यह विजुअलाइज कीजिए कि आप ना चाहते हुए भी सुबह जल्दी उठ गए। एक अच्छी सुबह आपका इंतजार कर रही है और आप अपना मॉर्निंग रूटीन फॉलो कर रहे हैं। दोस्तों, अगले 21 दिनों तक हर वो आदत जिसे पूरा करने में आपको स्ट्रगल करना पड़ता है, उसमें यह तरीका एक एनर्जी की तरह काम करेगा और आप न केवल उन आदतों को एंजॉय करेंगे बल्कि DOPAMINE DETOX भी कर लेंगे। दोस्तों, अंतिम स्टेप आपको पूरी तरह से एक कॉन्फिडेंट, पावरफुल और रीप्रोग्राम्ड माइंडसेट वाला इंसान बना देगा। आने वाले 21 दिन आपको अपनी हर छोटी बड़ी सफलता के बारे में सोचना है। जैसे आपने रात को सोचा था कि आप सुबह जल्दी उठेंगे और आपने उस टास्क को पूरा कर लिया, तो आपको इस success के बारे में सोचना है और उन इंटेंशंस को फील करना है जो उस success के प्रति आप में आई। ऑथर कहते हैं कि यहाँ success कितनी बड़ी है या छोटी, ये मायने नहीं रखता, बल्कि उस success से मिलने वाली खुशी और सकारात्मकता कितनी शक्तिशाली है, ये मायने रखती है। ये भावनाएं आपके नर्वस सिस्टम को यह संकेत देती हैं कि आपने जो लक्ष्य निर्धारित किया है आप उसके काबिल हैं। धीरे-धीरे आपका सेल्फ इमेज अच्छा बनने लग जाता है और आप सबकॉन्शियसली अपने गोल के प्रति रिप्रोग्राम्ड हो चुके होते हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप 21 दिनों के इस चैलेंज को दिल से स्वीकार करेंगे और इसमें सफल होने के बाद अपने जीवन को पूरी तरह से सकारात्मक दिशा में मोड़ लेंगे। अगर आप ये चैलेंज स्वीकार कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं तैयार हूँ। आप सभी को ऑल द बेस्ट. वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ कोलैबोरेट करने के लिए या प्रमोशन के लिए आप हमसे इंस्टाग्राम या ईमेल पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। नमस्कार।